नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। सबसे पहली सूचना है शिक्षक भर्ती की। लिखा है, एक साल में शिक्षक भर्ती करने का निर्देश। डिप्टी सीएम और माध्यमिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के अध्यक्ष वीरेश कुमार और सदस्यों को अक्टूबर से शुरू हो रही सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों की शिक्षक भर्ती एक साल में पूरी करने का निर्देश दिया है। उन्होंने बुधवार को विधान भवन स्थित कार्यालय में चयन बोर्ड के कार्यों की समीक्षा की। चयन बोर्ड ने नई भर्ती दो साल में पूरी करने का टाइम टेबल हाईकोर्ट को दिया है और इस पर आपत्ति करते हुए श्री शर्मा ने यह भर्ती एक साल में पूरी करने का निर्देश दिया है। तो यही खबरें अन्य समाचार पत्रों में भी है और विद्यार्थियों में काफ़ी आक्रोश था। विद्यार्थियों का कहना था कि ये भर्ती का विज्ञापन जल्द आए और ये भर्ती एक साल के अंदर पूरी हो और जो पिछली भर्ती है उसका परिणाम भी जल्द जारी हो। ये देखिए, इसको लेकर के इलाहाबाद में धरना प्रदर्शन भी 28 दिनों से, ये 32 दिन हो गए थे, 32 दिनों से हो रहा था। ये देखिए लिखा है कि अभ्यर्थियों ने कलेक्ट्रेट घेरा, अनशन समाप्त। चयन बोर्ड के बाहर 32 दिन से क्रमिक अनशन कर रहे प्रतियोगी छात्रों ने गुरुवार को एलनगंज से लल्ला चुंगी इलाहाबाद विश्वविद्यालय छात्र संघ भवन लक्ष्मी चौराहा होते हुए मार्च निकाला और कलेक्ट्रेट का घेराव किया। अशासकीय विद्यालयों में खाली पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने, TGT PGT 2016 का रिजल्ट घोषित करने आदि मांगों को लेकर सीएम रोजगारों एवं सीएम एवं रोजगारों को मौलिक अधिकारों में शामिल करने के लिए पीएम को संबोधित ज्ञापन जिला प्रशासन को सौंपा। जिला प्रशासन ने चयन बोर्ड के अध्यक्ष से वार्ता करने का आश्वासन दिया, जिसके बाद अनशन समाप्त हो गया। तो विद्यार्थी ये लगातार जो अनशन कर रहे थे, ये अब समाप्त हो गया है। उत्तर प्रदेश में जो शिक्षक भर्तियाँ हैं उनका ये सबसे बुरा समय चल रहा है। कोई भी शिक्षक भर्ती हो, चाहे वो TGT PGT की हो या एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती हो या उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती यानी कि बेसिक की शिक्षक भर्ती हो, सब सभी शिक्षक भर्तियों का बहुत ही बुरा हाल है। लिखा है एलटी ग्रेड जांच रिपोर्ट के इंतजार में फंसा रिजल्ट। एलटी ग्रेड के चार लाख अभ्यर्थियों का भविष्य दांव पर। और अभी इलाहाबाद में दो दिन आंदोलन हुआ, पुलिस ने लाठीचार्ज किया, लोगों की गिरफ्तारी हुई, छात्र से काफ़ी नाराज़ थे। और फिर मंत्री जो सिद्धार्थनाथ सिंह हैं इलाहाबाद के, इन्होंने विद्यार्थियों को फ़ोन किया और आश्वासन दिया है कि जल्द ही ये मुख्यमंत्री से इन छात्रों की मुलाकात करवाएंगे। और ये देखिए, ये लिखा है यहाँ पर कि कैबिनेट मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने लखनऊ से फ़ोन पर अभ्यर्थियों से उनका हालचाल पूछा और आश्वस्त किया कि एक सप्ताह के भीतर मुख्यमंत्री से उनकी मुलाकात कराएंगे। बुधवार को आयोग में रिजल्ट जारी किए जाने की मांग को लेकर के बुद्ध शुद्ध कर रहे एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया था और कई अभ्यर्थियों की गिरफ्तारी भी हुई थी। पुलिस की इस कार्रवाई से अभ्यर्थियों में आक्रोश है। बृहस्पतिवार को एलटी ग्रेड समर्थक मोर्चा के बैनर तले प्रतियोगी छात्रों ने ममफोर्डगंज में एक बैठक कर आरोप लगाया कि आयोग ने पुलिस को लाठीचार्ज की अनुमति दी थी, जिसके बाद छात्रों को बर्बरतापूर्वक पीटा गया। मोर्चा संयोजक विक्की खान ने कहा कि पुलिस की ओर की गई कार्रवाई दुखद है। छात्र केवल रिजल्ट की मांग कर रहे थे और आंदोलन शांतिपूर्ण तरीके से चल रहा था।
तो अब देखते हैं कि मुख्यमंत्री से मिलने के बाद क्या होता है। अगली सूचना है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की। दो पदों की जिद में फंसी उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती। लिखा, परीक्षा के बाद कट ऑफ तय करने के मामले को लेकर शिक्षक भर्ती विवादों में फंस गई है। परिषदीय स्कूलों में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती दो पक्षों की जिद में फंस गई है। एक और जहाँ शिक्षा मित्र पूर्व में हुई कट ऑफ अड़सठ हजार पाँच सौ के आधार पर परीक्षा की मांग कर रहे हैं, तो दूसरी ओर बीएड डिग्री धारक नए कट ऑफ के आधार पर भर्ती पूरी करने की मांग कर रहे हैं। इस बात को लेकर के कोर्ट में सुनवाई चल रही है। परीक्षार्थियों का आरोप है कि सरकार की ओर से कोर्ट में लगने वाली तारीख पर महाधिवक्ता के नहीं आने से मामला लटक रहा है। मामला कोर्ट में विचाराधीन होने के चलते चार लाख से अधिक अभ्यर्थी रिजल्ट के इंतजार में हैं। बेसिक शिक्षा परिषद से संबद्ध प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हजार भर्ती के लिए छह जनवरी को परीक्षा हुई थी। तो इसमें कुल मिलाकर के वही कहानी लिखी है जो आप लोगों को पता है और अभी इसकी कोई उम्मीद है बहुत जल्द इनकी तारीख लगेगी। और सरकार ने तो आश्वासन दिया है बेसिक शिक्षा मंत्री ने कि इस बार सरकार की तरफ से कोई ना कोई बड़ा अधिवक्ता ज़रूर रहेगा और जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की ही एक और खबर है, लिखा पेपर लीक मामले की जांच ठंडे बस्ते में। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का पेपर आउट हुआ था, ये बात तो बिल्कुल कंफर्म है। लगभग एक घंटे पहले पूरे इलाहाबाद में, प्रयागराज में ये पेपर वायरल हो रहा था। उसी के बारे में ये सूचना है। लिखा है, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से परिषदीय स्कूलों में उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती के लिए परीक्षा के प्रश्न पत्र लीक होने की जांच अब ठंडे बस्ते में पड़ी है। परीक्षा से पहले प्रश्न पत्र नकल कराने वालों के हाथ पहुंच जाने के मामले में जांच रिपोर्ट को एक बार फिर से अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की तरह दबाने की कोशिश की जा रही है। जितनी भी जांचें होती हैं सभी जांचों में लास्ट में भर्ती को क्लीन चिट दे दिया जाता है और उसमें केवल समय जाया होता है। आप चाहे R O A R O दो हज़ार सोलह की भर्ती देख लीजिए, उसमें भी क्लीन चिट हुआ और सी बी आई जाँच हुई लोक सेवा आयोग में तो उसमें भी कुछ नहीं हुआ और अब इस भर्ती में भी कुछ होना नहीं है। और जो कुछ होना होता है ये शुरुआत के ही दो या तीन दिनों में हो जाता है। सरकार को अगर कैंसिल करना होता तो दो या तीन दिन में ही सरकार इसको कैंसिल कर सकती थी, लेकिन जैसे ही जांच के आदेश दे दिए गए थे वैसे ही मामला ठंडे बस्ते में चला गया था। इसके बाद में एक और सूचना है जिसको लेकर के बहुत ही धरना प्रदर्शन, आंदोलन और हड़ताल जारी है प्रयागराज में। लिखा है, लखनऊ में ही बनेगा शिक्षा सेवा अधिकरण। शासन के मुख्य स्थायी अधिवक्ता हाईकोर्ट को लिखे पत्र में दी जानकारी। शिक्षा सेवा अधिकरण के मामले में प्रदेश सरकार 30 अगस्त को हाईकोर्ट में जवाब दाखिल करेगी और शासन के संयुक्त सचिव शत्रुंजय सिंह द्वारा मुख्य स्थायी अधिवक्ता हाईकोर्ट को लिखे पत्र में इस बारे में जानकारी दी गई है कि पत्र में कहा गया है कि हाईकोर्ट की खंडपीठ द्वारा 16 अगस्त को जारी आदेश के खिलाफ दाखिल विशेष अनुमति याचिका सुप्रीम कोर्ट ने निस्तारित कर दी है। अधिकरण का गठन माध्यमिक शिक्षा विभाग कर रहा है और इसे उत्तर प्रदेश लोक सेवा अधिकरण की तरह ही लखनऊ में स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। इसीलिए शिक्षा सेवा अधिकरण का गठन लखनऊ में किए जाने का निर्णय लिया गया है।
इसके बाद में अगली सूचना है पीसीएस परीक्षा की। पीसीएस की जो मुख्य परीक्षा होती है उसमें भी कापियों में नोट मिलने का मामला सामने आया है। जैसे अभी तक तो आप लोग सुनते आए हैं कि हाई स्कूल और इंटरमीडिएट में विद्यार्थी पैसे रख देते हैं और पैसे इसलिए रखते हैं कि शायद एग्जामिनर उनको ज़्यादा नंबर दे दे, लेकिन इसमें मामला उल्टा हो गया। जिस विद्यार्थी ने पैसे रखे थे उसको कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है और उसके खिलाफ अब कार्रवाई होगी। लिखा सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा 2017 के अभ्यर्थी नाम हटा दिया गया है कि सिविल अभियंता प्रथम समाजशास्त्र द्वितीय प्रश्न पत्रों की उत्तर पुस्तिकाओं क्यू सी ए बी में क्रमशः संख्या छः पृष्ठ संख्या छः सात एवं पृष्ठ संख्या बारह तेरह पर 500 के एक एक नोट अलग अलग रखे हुए प्राप्त हुए हैं। उत्तर पुस्तिकाओं में 500 का नोट रखा जाना परीक्षक को रिश्वत देकर अपने पक्ष में अधिक अंक प्रदान करने हेतु प्रलोभित कराना है। उनका यह दुष्कर गंभीर आपराधिक प्रवृत्ति का द्योतक है एवं परीक्षा की शुचिता को नष्ट करने एवं आयोग की छवि को धूमिल करने का दुष्प्रयास है। प्रश्नगत परीक्षा के विज्ञापन के प्रस्तर चौदह दस में अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण अनुदेश में उल्लिखित है कि कदास्य अर्थात परीक्षा भवन में नकल करने, अनुशासनहीनता, दुर्व्यवहार, तो कुल मिलाकर के ये उनको नोटिस जारी की गई है डिबार करने के लिए। उन, उनको टाइम दिया गया कि आप जो है दो सितंबर को आइए या दो सितंबर को अगर आप नहीं आते हैं, अपना अपने पक्ष में अपना तर्क नहीं देते हैं तो आपके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी, रिश्वत देने का और लोक सेवा आयोग की छवि धूमिल करने का। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचना आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब भी कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।